ओवर कॉन्फिडेंस में अगर भाजपा आ गई तो कहीं पे कुछ दिक्कत हो सकती है। तो BJP को मेहनत उतनी ही करनी पड़ेगी जितनी हर बार करते हैं। हल्के में नहीं लेना होगा किसी भी इलेक्शन को।
2024 में मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी को गुजरात में कोई किसी भी तरह की चुनौती है और जिस तरह 26 सभी सीटों पे भाजपा जीतती आई है, वो इस आराम से गुजरात से निकाल लेगी।
तो मैं कर्नाटक के चुनाव के रिजल्ट को या अभी जो 3 राज्यों के चुनाव होंगे बड़े राज्यों के, उनके रिजल्ट को रेफरेंस पॉइंट नहीं मानूंगा लोकसभा इलेक्शन का। दोनों इलेक्शन अलग है।
रही बात कर्नाटक के चुनाव परिणाम की, तो एक चुनाव परिणाम जैसा ही है वो, उसको हम सीधे सीधे ये नहीं कह सकते कि गुजरात में इसका असर आएगा। 2024 के लोकसभा चुनाव में उसका असर दिखा। हर एक राज्य का एक अपनी एक समस्या होती है, उनके नेता होते हैं, अपने उनके मुद्दे होते हैं।
लोकसभा चुनाव 2024 का काउंटडाउन चल रहा है। इसी को लेकर हम News Tak पर लेकर आए हैं एक स्पेशल सीरीज जिसका नाम है Desh Kiska. लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर इस स्पेशल सीरीज में हम आपको मौजूदा सियासी हालातों को देखते हुए राज्यवार expert opinion दिखा रहे हैं। सूबे की सियासत पर पकड़ रखने वाले वरिष्ठ पत्रकार बताएंगे कि 2024 के चुनाव में किसका पलड़ा होगा भारी, कौन जीत सकता है कितनी सीट। साथ ही हम इसी वीडियो में आगे पिछले चुनावों के आंकड़े और विश्लेषण भी दिखाएंगे। अब आपको दिखाने जा रहे हैं गुजरात चुनाव पर क्या है expert opinion.
देखिए, गुजरात की अगर हम बात करते हैं तो मुकाबला एक तरफा है। पिछले 27 साल से गुजरात में भाजपा का शासन है और उसके बावजूद 2017 में और अभी 2022 में, 2022 का जो चुनाव परिणाम है विधानसभा का, 156 सीट एक रिकॉर्ड कायम किया है भाजपा ने। और एंटी इनकम्बेंसी की जो बातें होती है, राष्ट्रीय मुद्दों की जो बातें होती है, महंगाई की बातें होती है, ये सभी मुद्दे 2022 के चुनाव में विरोधी दलों ने उठाया है। लेकिन उसके बावजूद 182 विधानसभा सीट में Congress जो प्रमुख विपक्षी दल है और एक राष्ट्रीय दल है, वो 17 सीट पे सिमट गई। आम आदमी पार्टी जो कुछ ही साल पहले बनी थी और सिर्फ दिल्ली और पंजाब में चुनाव जीत पाई है, उन्होंने 5 सीट यहां से निकाली और सबसे बड़ी चीज 12 से 13% उनका वोट शेयर रहा है। तो 2024 में मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी को गुजरात में कोई किसी भी तरह की चुनौती है और जिस तरह 26 सभी सीटों पे भाजपा जीतती आई है, वो इस आराम से गुजरात से निकाल लेगी।
तो गुजरात का सवाल है, एक कारण तो है कि यहाँ पूरे भारत में वैसे तो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के तौर पे ही जब नरेंद्र मोदी चेहरा है प्राइम मिनिस्टर पद का तब देखेंगे मतदाता। तो गुजरात में तो मुखर कर, क्योंकि यहाँ पे सन ऑफ सॉइल है नरेंद्र भाई, तो गुजरात में तो ये होगा ही जो पिछली 2 बार हुआ। अभी ऐसा लगता है कि 26 में से 26 एक बार फिर से स्कोरिंग हो जाए, ये पॉसिबल है। हालांकि ओवर कॉन्फिडेंस में अगर भाजपा आ गई तो कहीं पे कुछ दिक्कत हो सकती है। तो BJP को मेहनत उतनी ही करनी पड़ेगी जितनी हर बार करते हैं, हल्के में नहीं लेना होगा किसी भी इलेक्शन को।
गुजरात लोकसभा चुनाव को लेकर हुए हालिया सर्वे की बात करें तो टाइम्स now Navbharat के सर्वे के मुताबिक अगर आज चुनाव हुए तो BJP लोकसभा की सभी 26 सीटें एक बार फिर से जीत सकती है। वहीं सर्वे के मुताबिक Congress इस बार भी एक भी सीट जीतने की स्थिति में नहीं है। आज चुनाव हुए तो आम आदमी पार्टी भी एक सीट नहीं जीत पाएगी। वहीं वोट शेयर की बात करें तो BJP को 60.70% वोट मिल सकते हैं, वहीं Congress को 27.60% और आम आदमी पार्टी को 7.80% वोट मिल सकते हैं। इससे पहले हुए 2019 के लोकसभा चुनावों में BJP ने गुजरात की 26 में से 26 सीटें जीतकर क्लीन स्वीप किया था। Congress के खाते में एक भी सीट नहीं आई थी। वोट शेयर की बात करें तो BJP को 43% और Congress को 32% वोट मिले थे। 2014 के लोकसभा चुनावों में भी यही हाल हुआ था। BJP ने गुजरात की सभी 26 सीटों पर जीत का परचम लहराया था और वोट शेयर भी लगभग 2019 जैसा ही रहा था। BJP ने 59% और Congress 33% वोट शेयर के साथ रही।
गुजरात में भाजपा ने संगठन, सरकार और सामाजिक और धार्मिक जो अलग अलग एक्टिविटीज होती है या दूसरा पब्लिक से कनेक्ट होने की बातें होती है, वो सब पे मेहनत किया है और गुजरात जितनी मेहनत किसी भी दूसरे राज्य में पार्टी ने नहीं की होगी। रही बात कर्नाटक के चुनाव परिणाम की, तो एक चुनाव परिणाम जैसा ही है वो, उसको हम सीधे सीधे ये नहीं कह सकते कि गुजरात में इसका असर आएगा। 2024 के लोकसभा चुनाव में उसका असर दिखा। हर एक राज्य का एक अपनी एक समस्या होती है, उनके नेता होते हैं, अपने उनके मुद्दे होते हैं। भले ही आप इसी साल होने वाले राजस्थान, मध्य प्रदेश या छत्तीसगढ़ के विधानसभा चुनाव की तैयारियों से देख लीजिए, वहाँ पे चर्चाएं जरूर है कर्नाटक के चुनाव परिणाम की, लेकिन उनकी अपनी समस्याएं, उनके अपने नेता, अंदरूनी उनकी खटपट या BJP और Congress की वहाँ की स्थिति।
विधानसभा चुनाव का समीकरण देखा जाए तो 2022 में हुए विधानसभा चुनाव में गुजरात की 182 सीटों में से BJP ने 156 सीटों पर बम्पर जीत हासिल की थी, जबकि Congress सिर्फ 17 सीटों पर सिमट गई थी। वहीं 2022 में गुजरात में पहली बार चुनाव लड़ने वाली आम आदमी पार्टी को 5 सीटें मिली थी। 2022 के विधानसभा चुनाव के वोट शेयर की बात करें तो BJP को 53%, Congress को 27% और आम आदमी पार्टी को 13% वोट मिले थे। वहीं 2017 के विधानसभा चुनाव में BJP 99 और Congress 77 सीटें जीती थी। BJP का वोट शेयर 50% तो Congress का 42% रहा था।
दूसरी बात क्या है कि Congress इतनी सबल नहीं है गुजरात में। Congress की हालत बड़ी खस्ता है गुजरात में, और ये सभी मानते हैं, आप भी जानते हैं एज ए जर्नलिस्ट। तो एक तो भाजपा का मजबूत होना संगठन का, नरेंद्र मोदी का चेहरा होना जो सन ऑफ सॉइल है प्राइम मिनिस्टर पोस्ट के लिए, और उसके साथ साथ Congress की खस्ता हाल यहाँ पे परिस्थिति, तो ये तीनों फैक्टर देखते हुए कुछ बड़ा ना हो अगर अब से लेके एक साल के अंदर कि जिससे हमें फिर से रिकैलिब्रेट करना पड़े अपना प्रिडिक्शन, तो लगता है कि भाजपा काफी कंफर्टेबल स्थिति में गुजरात में एक बार फिर से अगले लोकसभा चुनाव में होगी।
क्या लोकसभा चुनाव में भाजपा को कोई टक्कर दे पाएगी दोनों Congress या आम आदमी? सीटों के मुकाबले बात करने जाए, क्या मानते हैं सीटें कितनी आएंगी तीनों पार्टियों को?
अब आप सिर्फ गुजरात की बात कर रहे हैं। गुजरात में मुझे नहीं लगता कि Congress और आम आदमी पार्टी कोई लोकसभा सीट जीतने के काबिल अभी तो नहीं लग रहा है, अभी की परिस्थिति में नहीं लग रहा है। शायद 26 से 26 फिर से पुनरावर्तन हो सकता है, लेकिन एक साल काफी बड़ा पीरियड है। हमको एक पर्यवेक्षक के रूप में तो यही देखना चाहिए कि सबके लिए वाइड स्पेस ओपन है, तो कुछ भी हो सकता है आखिरी दौर तक। लेकिन अभी की परिस्थिति में तो लगता है कि भाजपा की स्थिति गुजरात में 26 आउट ऑफ 26 वाली संभली हुई है।
आप भी मानते हैं हैट्रिक होगा 2014 और 19 में जिस तरह से 26 से 26 सीटें BJP लाई थी, इस बार हैट्रिक होने जा रहा है?
देखिए, 2024 के चुनाव में भाजपा सभी 26 सीट आराम से निकाल लेगी। उसके दो प्रमुख कारण हैं। एक तो राष्ट्रीय चुनाव जो भी होंगे, लोकसभा का चुनाव होता है वो नेता को देख के होता है, कौन सा नेता कंट्री को लीड कर सकता है, कौन सा नेता समाज को सर्विस दे सकते हैं। दूसरा मुद्दों पे के आधार पे होती है। और जहां तक मेरी समझ है कि लोकसभा चुनाव में नेता और मुद्दों के मामले में भाजपा काफी आगे निकल चुकी है।
हमारे expert opinion में गुजरात में एक बार फिर BJP का पलड़ा भारी है। आंकड़े और अभी के हालात एक बार फिर से इतिहास दोहराने की तरफ इशारा कर रहे हैं। Congress और आम आदमी पार्टी के लिए इस राज्य में सियासत की राह फिलहाल मुश्किल नजर आ रही है। देखना होगा आने वाले दिनों में गुजरात की सियासत में क्या नया बदलाव देखने को मिलता है। News Tak ब्यूरो।